ये आगे का एंगल थोड़ा मैं कैमरामैन से कहूँगा कि ये दुबे जी का जो घर है उसके सामने की ये तस्वीरें हैं और ठीक इसके सामने अ, वो ज़मीन है जिस ज़मीन के लिए अ, जिस ज़मीन के लिए यहाँ छः लोगों की जान गई। सुनसान इलाका है, थोड़ा सा अ, रोड से हट के है, शांत जगह है। अगर दो अक्टूबर का वो दिन, जिस दो अक्टूबर को पूरा देश गांधी जयंती मना रहा था, वहीं लेहड़ा की अ, ये वो जगह है जहाँ छः लोगों की एक ही साथ जान चली गई। अ, आपसी विवाद था अ, जो प्रेम यादव बताए जा रहे हैं वीडियो में आप उनके अ, घर की तस्वीर को देख चुके हैं और प्रेम यादव को सुन अ, चुके हैं। बाकी दूसरा जो पक्ष था अ, जो दुबे जी का परिवार था वो यही दुबे जी का घर है। मैं कैमरामैन से कहूँगा इस अ, घर को थोड़ा दिखाइए। उम, ये दुबे अ, जी का घर है और यही वो जगह है जो बैरिकेटिंग की गई है। अ, ये अ, वही जगह है जहाँ ये छह लाशों को गिराया गया। शायद से प्रेम यादव अ, की अ, जो घटना स्थल है वो कहीं और है, लेकिन बाकी जो पांच लोग दुबे परिवार के जो पांच लोग थे उनकी ये वही जगह है जहां दो अक्टूबर को पांच लाशें गिराई गई। ज़मीनी विवाद, जिस अ, ज़मीन के लिए ये मामला हुआ वो ज़मीन आज भी है, लेकिन जो दोनों दावेदार थे अ, बताया जा रहा है कि धोखे से प्रेम यादव ने उसकी रजिस्ट्री कराया। कहीं अ, गांव के लोगों में ये भी चर्चा हो रही थी कि अ, प्रेम यादव वो अपनी इच्छा से जो अ, दुबे परिवार के जो थे वो अपनी ज़मीन को रजिस्ट्री कर- अ, किए थे। तो इस तरह की स- अ, बातें आ रही हैं, लेकिन ये जांच का विषय है। जब जांच होगी तब क्लियर पता चलेगा कि अ, मामला क्या था। और मैं एक चीज़ और बोलूँगा, मैं वीडियो में बोल चुका हूँ कि लेखपाल और कानगो दो ऐसे ये नाम है, इस तरह की घटनाओं में इनका भी एक रोल होता है, क्योंकि आज के डेट में लेखपाल और कानगो बिना पैसा लिए नाफी करने नहीं जाता है। और अ, इस तरह के मामले पूरे उत्तर प्रदेश में है, राज्यों से, से संबंधित हर एक गांव अ, परेशान है। ये भी उससे जुड़ा हुआ ही मामला है। जिस दिन आठ बीघे की रजिस्ट्री हो गई हुई होगी, क्या अ, तहसील में बैठे रजिस्ट्रार महोदय को अ, इस बात को संज्ञान में लेने की ज़रूरत नहीं थी कि एक मंदबुद्धि या जिस तरह के है वो किस स्थिति में आठ बीघे ज़मीन किसको दे रहा है। ये सारी चीज़ें अ, इसमें लापरवाहियाँ शुरू से देखने को मिली और नतीजा ये था कि दो अक्टूबर अ, जिस दिन पूरा देश गांधी जयंती मना रहा था, उसी दिन अ, दुबे परिवार में एक लड़का था जिसका नाम गांधी था, उसकी हत्या कर दी गई। अ, उसका उसी दिन जन्मदिन था और हत्या के बाद उसकी भी अ, अ, ये चीज़ें मैं इसलिए दिखा रहा हूँ, अ, आप तमाम सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्मों से देख रहे हैं। अब सोचिए कि ज़मीन वहीं की वहीं है, लेकिन आज दोनों परिवार एक तरह से तहस नहस दोनों परिवारों का हो चुका है। जहां दुबे जी के परिवार में सिर्फ एक एक छोटा बच्चा बचा है, वहीं यादव जी के परिवार में जो प्रेम यादव मुखिया थे वो अ, उनकी जान जा चुकी है। अ, ये सुरक्षाकर्मी के कुछ लोग हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस के कुछ जवान हैं और ये ट्रैक्टर अ, ये दुबे जी का है क्या?
ये दुबे जी का आ, वो ट्रैक्टर है, लेकिन ट्रैक्टर से इससे इस मामला में कुछ लेना देना नहीं है। तो इस तरह की तस्वीरें जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस तस्वीरों को देखकर, इस मामला को देखकर क्या आप सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। ये आगे का एंगल थोड़ा मैं कैमरामैन से कहूँगा कि ये दुबे जी का जो घर है उसके सामने की ये तस्वीरें हैं और ठीक इसके सामने वो ज़मीन है जिस ज़मीन के लिए जिस ज़मीन के लिए यहाँ छः लोगों की जान गई। सुनसान इलाका है, थोड़ा सा रोड से हट के है, शांत जगह है। अगर ज़ाहिर सी बात है कि इस तरह की घटना हुई होगी तो लोग लोगों को धीरे धीरे जानकारी चली होगी, धीरे धीरे लोगों को पता चला होगा। बाकी इस वीडियो को देखकर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। मैं अगले किसी वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।